View gridlines. Gridlines का मतलब आपको हर एक सेल के चारों ओर जो बॉर्डर्स दिखाई दे रही हैं, ये बॉर्डर्स ही कहलाती है gridlines. ठीक है, और अगर हम इस डॉक्यूमेंट को, इस टेबल को प्रिंट करेंगे तो प्रिंट के दौरान ये ये gridlines आती है नहीं, ये हम चेक करते हैं। तो सबसे पहले तो हम ऑफिस बटन में चलते हैं प्रिंट प्रीव्यू में। प्रिंट प्रीव्यू का मतलब अगर कोई डॉक्यूमेंट प्रिंट करना है तो प्रिंट में कैसा आएगा, सैंपल देखना हो तो हम प्रिंट प्रीव्यू का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो प्रिंट प्रीव्यू पर हमने क्लिक किया तो देखिए टेबल जो है आपके सामने प्रिंट होकर आ रही है और इसमें gridlines यानी कि बॉर्डर्स भी दिखाई दे रही है। ठीक है, अब मैं चाहता हूँ कि प्रिंटिंग के दौरान, मतलब जब डॉक्यूमेंट को हम कागज़ पर प्रिंट करेंगे तब प्रिंट में ये बॉर्डर्स ना आए, तो इसके लिए फिर मैं सेलेक्ट कर लूँगा पूरी टेबल को और हमने डिज़ाइन टैब ऑप्शन देखा था, डिज़ाइन टैब में बॉर्डर किया था और बॉर्डर में नो बॉर्डर, तो सारी बॉर्डर्स हट चुकी हैं। ठीक है, अब प्रिंट प्रीव्यू करके देखते हैं कि प्रिंट के दौरान अब ये बॉर्डर्स हमारे डॉक्यूमेंट में आएगी या नहीं। ठीक है, तो देखिए टेबल आ रही है लेकिन उसमें बॉर्डर्स नहीं आ रही हैं। ठीक है, लेकिन ये तो हमने प्रिंटिंग के लिए किया कि प्रिंट के दौरान सारा डेटा व्यवस्थित तरीके से आए लेकिन बॉर्डर प्रिंटिंग में ना आए। लेकिन हम चाहते हैं कि जब हम यहाँ पर डाटा एंट्री करें तब हमें समझ में आए कि कौन सा डेटा कहाँ पर एंट्री करना है, मतलब सारी चीज़ें व्यवस्थित आएँ, इसीलिए हमें यहाँ पर बॉर्डर देखने की ज़रूरत होगी। लेकिन हम चाहते हैं कि प्रिंट के दौरान वो बॉर्डर ना आए, तो इसके लिए फिर हमारे पास तरीका है लेआउट में व्यू gridlines. तो व्यू ग्रिड लाइन पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपको gridlines यानी कि बारीक बारीक सी बॉर्डर्स दिखाई देने लगेंगी। ठीक है, मतलब ये कि जब हम डाटा एंट्री का काम करेंगे तो बॉर्डर को देखकर हम आसानी से सही डेटा सही जगह पर इंटर कर सकते हैं। लेकिन प्रिंट करेंगे तो प्रिंट के दौरान ये बॉर्डर्स आपको दिखाई नहीं देगी। gridlines का मतलब कि प्रिंट के दौरान जो बॉर्डर आ रही है, हम चाहते हैं कि प्रिंट में बॉर्डर ना आए, इसलिए हमने बॉर्डर को हटा दिया। लेकिन जब डाटा एंट्री करेंगे उस दौरान हमें बॉर्डर देखने की ज़रूरत होती है, तो व्यू gridlines से हम gridlines को एक्टिव या डीएक्टिव कर सकते हैं। तो ये gridlines सिर्फ डाटा एंट्री के दौरान दिखाई देगी टेबल में, वर्ड की फाइल में, लेकिन प्रिंट के दौरान नहीं आएगी। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल को एक्टिव कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको सही समय पर मिल जाए। धन्यवाद।